और वल दिले के केरपी परखंड के रोहाई पंचाट के बक्ताली गाउं में नाली की समस्या से तीस प्रिवार बुरी तरह से जूज रहे हैं राज्यू कुमार के प्रिवार को काफी परशाणियों का सामना करना पड़ रहा है इनके घरों में नाली का पानी लगा रहता है इससे किस तरह के परशानी आपको हो रही है? बहुत सी परशानी हो रही है नहीं घर में नहाने में बना है नहीं खाने में बहुत बनाता है नाली बनाने की परकिरिया मुख्या संक अध्यक्ष और स्वाव मुख्या ग्राम पंचातरो हाई अभिशे का अंज़नी ने शुरू की थी मगर समस्या ये थी कि गर्मदरुवा जमीन पे कुछ दबंगों का कब्जा है दबंगों ने नाली बनाने में बेवधान डाला और नाली को बनने नहीं दिया तथ हमुख्या संक अध्यक्ष पर भी बार बार दबाव बनाते हैं कि एहां पे नाली न बने जब कि 30 परिवारों का कहना है कि गर्मदरुवा जमीन जब सरकारी है तो इसी साइड से नाली निकाले जाए चाहते हैं कि मेरे रास्ता को इस बरसाथ से पहले जो है बन जाए तो बहुत अच्छा होगा और इस रास्ते में हैं पूरे गाओं का नाली गिरता है और फिर इस साल गिरने की समभावना बुझा रही है इस वरसम चाहते हैं मुखिया जी को भी बोले हैं कि इस समस्या से नियाद दिलाया जाए नहीं तो मेरा पूरा घर के परिवार रोग ग्रसित हो जाएगा चुकि मेरे गल्ली में आने जाने का ये कही रास्ता है जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो भी हमारी मदद कर सकता है इसके लिए ग्राम पंचायत रोहाइक के मुखिया श्री अभिशेक रंजन जी के मोबाइल नंबर 97,91,93,93 पे कॉल कर आगरा करें कि फिर ग्रामीनों के सहयोग से नाली बनाने का काम करें मैं एसम जफर जिला अरवल राजबिहार से इंडिया अनहट के लिए